Hello and welcome to online schooling.
बच्चों, आप नंबर्स हर रोज़ लिखते हो और आपने नोटबुक्स में, बुक्स में देखा होगा कि नंबर्स को लिखने के अलग अलग तरीके हैं। तो आज हम वही पढ़ने वाले हैं। Writing numerals in different ways, यानी नंबर्स, न्यूमरल्स नंबर्स को कहते हैं। नंबर्स को अलग अलग ढंग से किस तरह लिखा जाता है। तो पहले तो उनके नाम पढ़ लेते हैं। पहला है Hindu Arabic, second is Roman and third is Devanagari. अब सबसे ज़्यादा जो नंबर्स आपने देखे होंगे, बहुत कॉमनली यूज़ होते हैं, वो आजकल Hindu Arabic यूज़ होते हैं। जैसे सिंपल वन टू थ्री आप लिखते हो। सेकंड is Roman. Roman आपको बुक्स में भी पढ़ाए गए होंगे और आप में से बहुत बच्चों को आते भी होंगे। थर्ड is Devanagari. तो आज हम सारे नंबर्स को तीनों तरह से लिखना सीखेंगे, Hindu Arabic में भी, Roman में भी और देवनागरी में भी। आपको कोई भी नंबर बोला जाता है तो आपको तीनों में लिखना आना चाहिए, Hindu Arabic में भी, Roman में भी और देवनागरी में। तो आइए देखते हैं तीनों में क्या डिफरेंस है, लिखने में क्या फ़र्क है। और Roman का स्पेशली देखिएगा कि Roman में एक छोटा सा रूल है, वो अगर आपको समझ आ गया तो all numbers are easy for you. तो सबसे पहले हम Hindu Arabic देख लेते हैं, वो आपको सबको अच्छे से आते भी होंगे, but still we will revise that with their spellings. ठीक है, उसकी स्पेलिंग्स भी देखेंगे और उनको एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। One,
O N E one
एक, two,
T W O
दो, three,
T H R E E
तीन, four,
F O U R
चार, five,
F I V E
पाँच, six,
S I X
seven,
S E V E N
सात, eight,
E I G H T
आठ, nine,
N I N E
नौ, टेन,
T E N.
दस। तो ये थे Hindu Arabic. अब हम पढ़ेंगे Roman Numerals या Roman नंबर्स। अब स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे मैंने वन को वन स्टिक, टू को टू स्टिक्स और थ्री को थ्री स्टिक्स लिखा है। ये Roman Numerals हैं जो स्टिक्स से हमने मेंशन किया है, they are Roman Numerals. अब इसके बाद आ जाता है फोर, तो फोर को फोर स्टिक्स लिखेंगे। No, that is wrong. Roman numerals का यही रूल है कि कोई भी स्टिक या कोई भी फिगर इसमें तीन से ज़्यादा बार नहीं आएगा। तो फोर लिखने के लिए पहले मैं आपको फाइव सिखा देती हूँ। फाइव लिखते हैं हम वी की तरह, और फिर देखिए फाइव से वन लेस कितना होता है, फोर। उसी तरह से फाइव से वन मोर यानी वन ज़्यादा कितना होता है, सिक्स।
तो अब आपको ये याद रखना है कि अगर माइनस वन यानी कि एक नंबर पीछे है तो आपको लेफ़्ट साइड पे एक वन Roman Numerals वाला वन लगाना है। और उसी तरह से अगर एक नंबर ज़्यादा है, जैसे कि फाइव से एक नंबर ज़्यादा सिक्स, तो फाइव जो वी लिखते हैं ना हम Roman Numerals का, उसके राइट हैंड साइड पे सीधे हाथ की तरफ आपको एक वन लगाना है Roman Numerals का। तो अब आपको फोर और सिक्स तो याद हो गए होंगे, फाइव से एक कम तो लेफ़्ट साइड और सिक्स फाइव से एक ज़्यादा तो राइट साइड, ठीक है। इसी तरह से अब हम, जैसे मैंने आपको बोला तीन बार से ज़्यादा कोई नंबर रिपीट नहीं होगा, तो अब हम आगे के नंबर्स देखते हैं। पहले सिक्स, सेवन और एट को देख लेते हैं। अब जैसे मैंने आपको कहा कि फाइव से एक ज़्यादा होगा तो हम सीधे हाथ की तरफ यानी राइट हैंड साइड फाइव के आगे हमने एक Roman नंबर लगा दिया, एक स्टिक लगा दी, that is six. अब उसी तरह से सेवन, सेवन का मतलब फाइव के आगे एक स्टिक हो गई सिक्स, एक और स्टिक हो गई सेवन। उसी तरह से एट है, फाइव तो आपको पता ही है वी, उसके आगे एक स्टिक लगा देंगे तो सिक्स बन गया, एक स्टिक और सेवन और एक स्टिक और एट हो गया। अब एट के बाद आता है नाइन, तो नाइन को हमको क्या ऐसे लिखना चाहिए? नो, क्यों? क्योंकि इसमें फोर बार वन आ गया, लेकिन फोर बार तो Roman Numerals में नहीं आता, तो इसलिए पहले टेन देख लेंगे। टेन को हम कैसे लिखते हैं? एक्स। तो वही वाला रूल यहाँ पे भी चलेगा कि जब टेन से एक कम होगा तो हम लेफ़्ट हैंड साइड यानी उससे पहले एक Roman न्यूमरल का वन लगा देंगे, तो वो हो गया टेन से एक कम नाइन। तो ये थे हमारे Roman numerals from one to ten. अब आपने जब भी Roman Numerals लिखने हैं तब आपने इन रूल्स को याद कर लेना। Now we'll study about Devanagari. Devanagari में वन टू फाइव जिस तरह आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, यहाँ देखिए वन और टू में डिफरेंस क्या है। ऊपर जो लिखा है वो वन है, रेड कलर से जो लिखा है, और ग्रीन सर्कल मैंने इसलिए किया है कि वन और टू में यही डिफरेंस है। टू वन में सर्कल लगा होता है ऊपर, टू में नहीं है, ठीक है। अब थ्री देखिए, जिस तरह से हम Hindu Arabic में थ्री लिखते हैं लगभग थ्री वैसे ही है, लेकिन देखो ग्रीन कलर से जो सर्कल लगा है सिर्फ इतना सा एडिशन है। फोर बिल्कुल सिंपल है, इस तरह से फोर लिखना है आपने। फाइव भी बिल्कुल सिंपल है, जैसे हम Hindu Arabic में फोर लिखते हैं लगभग उसी तरह से फाइव भी है। तो ये थे वन टू फाइव। अब देवनागरी में देखिए सिक्स कैसे लिखते हैं, उल्टा थ्री, ठीक है, और सेवन कैसे, जैसे हम छोटे ऊ की मात्रा लगाते हैं, और एट जैसे हम ड्राइंग करते हुए नोज़ बनाते हैं, नाइन इस तरीके से, और टेन वन, देवनागरी का वन और छोटा सा ज़ीरो। एक बार फिर से देख लीजिए, six, इस तरह से सेवन छोटे ऊ की मात्रा की तरह और एट जैसे मैंने आपको बोला ड्राइंग करते हुए जैसे नोज़ बनाते हैं, ठीक है? और नाइन इस तरह से उल्टा और नीचे से थोड़ा सा टेढ़ा और टेन फिर से देवनागरी का वन और ज़ीरो।
इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर लिखिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा और हाँ, सब्सक्राइब दबाना मत भूलिएगा।
Thank you students और मुझे लगता है कि आज की वीडियो के बाद आपको Roman Numerals और देवनागरी बहुत ही अच्छे तरीके से और बहुत इजी तरीके से समझ आ गए होंगे और आप अपने आप इसको अपनी नोटबुक में लिख के अपने टीचर को व्हाट्सएप करेंगे ताकि वो आपकी मिस्टेक्स को हमेशा की तरह करेक्ट कर सके। Till then take care.